नमस्कार, कच्चा चिट्ठा में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। भारत में हुए लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे आ चुके हैं और नई सरकार भी बनने जा रही है, लेकिन लोकसभा चुनाव में जिस तरह से विपक्षी गठबंधन का प्रदर्शन देखने को मिला और BJP की सीटों में कुछ कमी आई है, उसको लेकर सोशल मीडिया पर जमकर बहस छिड़ी हुई है। एक तरफ सोशल मीडिया पर BJP को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ BJP की घटी सीटों को लेकर पाकिस्तान तक चर्चाएं होने लगी हैं, जिसके बाद सियासी बाजार भी गर्म है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, सब कुछ आपको बताते हैं। मोदी की जीत से पाकिस्तान को लगी मिर्ची, इमरान के पूर्व मंत्री का बयान वायरल, नरेंद्र मोदी पर पूर्व मंत्री ने साधा निशाना, Fawad Chaudhary के बयान से सियासी घमासान। पाकिस्तान में भले ही खाने को कुछ ना हो, जहां पर वो दाने दाने के लिए मोहताज है, लेकिन वो भारत में हो रही चीजों पर नजर बराबर रखता है और उन पर कमेंट करता रहता है। भारत में लोकसभा चुनाव 2024 कंप्लीट हो चुका है, उसके नतीजे भी आ चुके हैं, लेकिन भारत के लोकसभा चुनावों में NDA की घटती सीटों को देखते हुए पाकिस्तान के लोग इसमें ज्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं। दरअसल जिस वक्त चुनाव के नतीजे आ रहे थे, उस वक्त पाकिस्तान के पूर्व मंत्री का एक ट्वीट सामने आया। उन्होंने कहा कि अभी तक सामने आ रहे नतीजों की तस्वीर भाजपा की स्थिति को देखते हुए खुशी जाहिर कर रही थी, लेकिन पूर्व मंत्री की खुशी ज्यादा देर तक नहीं टिकी और उन्हें जोरदार झटका लग गया। दरअसल पूर्व मंत्री Fawad Chaudhary ने ट्वीट करते हुए कहा है कि उनको पूरा भरोसा था कि भारत की जनता नरेंद्र मोदी और उनकी विचारधारा को खारिज कर देगी और भाजपा को हराएगी। इसके साथ ही Fawad Chaudhary ने ट्वीट में आगे लिखा कि भारतीय मतदाताओं पर हमेशा से विश्वास रहा है कि वो अतिवादियों और नफरत फैलाने वालों को खारिज कर देंगे। नतीजों से साफ नजर आ रहा है कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की कितनी मुश्किलों से लोकसभा सीटें बची हैं और वो लोकसभा पहुंच रहे हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के राहुल गांधी अपनी दोनों सीटें जीत रहे हैं, यानी पाकिस्तानियों को अपने यहाँ पर क्या चल रहा है इसकी कोई चिंता नहीं है, लेकिन नरेंद्र मोदी हार जाएं इसकी वो दुआ करते रहते हैं और Fawad Chaudhary ने भी कुछ ऐसा ही किया। हालांकि आपको जानकर हैरानी नहीं होनी चाहिए कि ये वही Fawad Chaudhary है जिन्होंने लोकसभा चुनाव के बीच में भी राहुल गांधी की तारीफ की थी। तो क्या कहा था Fawad Chaudhary ने, वो आपको खबर में आगे बताएंगे, लेकिन पहले आपको बताते हैं कि जिसको लेकर पाकिस्तान के पूर्व मंत्री खुश हो रहे थे तो उसकी हकीकत है क्या।
लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे आ चुके हैं और BJP की अगुवाई में NDA ने लगातार तीसरी बार पूर्ण बहुमत हासिल किया है। लगातार 10 साल सत्ता में रहने के बावजूद NDA को तीसरी बार पूर्ण बहुमत हासिल होना जनमानस का स्पष्ट संदेश है। इस बीच BJP ने कई राज्यों में बेहतरीन प्रदर्शन किया है। BJP ने मध्य प्रदेश में अपना चुनावी प्रदर्शन बेहतर से भी बेहतरीन किया। ऐसे कई राज्यों में BJP के शानदार प्रदर्शन ने NDA को तीसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने में मदद की है। आइए आपको बताते हैं कि किन-किन राज्यों में BJP ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में ऐतिहासिक प्रदर्शन करते हुए सभी 29 लोकसभा सीटों पर प्रचंड जीत हासिल की है। लोकसभा चुनाव के इतिहास में सबसे बड़ी जीत इस बार इंदौर में मिली। इंदौर में BJP प्रत्याशी शंकर लालवानी ने ग्यारह लाख पिछहत्तर हजार वोटों से जीत हासिल की। यही नहीं, इस बार BJP ने कांग्रेस और कमलनाथ परिवार का गढ़ मानी जाने वाली छिंदवाड़ा की सीट भी फतह कर ली। भारत में सूर्य की किरणें जिस राज्य में सबसे पहले पड़ती हैं वो राज्य है अरुणाचल प्रदेश। इस राज्य में दो लोकसभा सीटें हैं और दोनों लोकसभा सीटों पर BJP के उम्मीदवारों को प्रचंड जीत हासिल हुई है। अभी दो दिन पहले ही 2 जून 2024 को आए विधानसभा चुनाव के नतीजों में भी BJP ने अरुणाचल प्रदेश में क्लीन स्वीप करते हुए दो तिहाई से ज्यादा सीटों पर जीत हासिल की थी। कभी कम्युनिस्टों का गढ़ रहा त्रिपुरा अब भगवा ध्वज उठाए हुए है। त्रिपुरा की दोनों लोकसभा सीटों पर BJP को प्रचंड जीत मिली है। यहां विपक्षी दल कोई खास चुनौती तक पेश नहीं कर पाए। देवभूमि उत्तराखंड में 5 लोकसभा सीटें हैं और उत्तराखंड की पांचों लोकसभा सीटों पर एक बार फिर से BJP ने क्लीन स्वीप किया है। BJP के हर एक उम्मीदवार को प्रचंड जीत मिली है। कांग्रेस पार्टी का कोई उम्मीदवार किसी भी सीट पर टक्कर देने की स्थिति में नहीं दिखा। यही वजह रही कि चुनाव प्रचार के दौरान भी कांग्रेस के बड़े नेताओं ने उत्तराखंड से दूरी बनाए रखी। मानो उन्हें पता हो कि हर बार की तरह इस बार भी जनता कांग्रेस को भाव नहीं देने वाली। हिमाचल प्रदेश राज्य की विधानसभा में कांग्रेस की सरकार है। इसके बावजूद हिमाचल की सभी चारों लोकसभा सीटों पर BJP को प्रचंड जीत मिली है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ ही मंडी की सीट से कंगना रनौत तक ने बड़े अंतर से जीत हासिल की है। हिमाचल प्रदेश में BJP ने अपने प्रदर्शन को सुधारा है। देश के सुदूर दक्षिण पूर्वी द्वीप केंद्र शासित प्रदेश की एकमात्र लोकसभा सीट पर BJP को प्रचंड जीत मिली। अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर भी भगवा लहरा रहा है। देश की राजधानी दिल्ली में BJP ने पिछले दो चुनावों में क्लीन स्वीप किया था। दिल्ली में BJP द्वारा क्लीन स्वीप की हैट्रिक लगा दी गई है। यहां BJP को रोकने के लिए कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने मिलकर जोर लगाया था, लेकिन उसके बावजूद इस गठबंधन की हार हुई। आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री जेल में बंद हैं और यहाँ पर अरविंद केजरीवाल ने तो जनता से यहाँ तक अपील की थी कि अगर उन्हें जेल जाने से बचाना है तो आम आदमी पार्टी को जिताना होगा। इसके बावजूद दिल्ली में विपक्षी दलों की सभी कोशिशों को ध्वस्त करते हुए BJP ने सभी सातों सीटों पर जीत दर्ज की। लोकसभा चुनाव 2024 में BJP के विजय रथ को गुजरात में रोकने की कोशिश कर रहे कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने यहां भी हाथ मिला लिया। इसके बावजूद दोनों ही दलों को यहां पर असफलता का मुंह देखना पड़ा। गुजरात में BJP ने यहां पर 26 में से 25 लोकसभा सीटों पर प्रचंड जीत हासिल की है। कांग्रेस को बनासकांठा जो सुरक्षित सीट है उस पर जीत मिली है। वहीं दो सीटों पर लड़ी आम आदमी पार्टी को निराशा ही हाथ लगी। BJP ने छत्तीसगढ़ की 11 लोकसभा सीटों में से 10 पर प्रचंड जीत हासिल की। कांग्रेस को सिर्फ एक सीट पर जीत मिली। कोरबा सीट से कांग्रेस के प्रत्याशी को जीत मिली है। बाकी की सभी 10 सीटों पर BJP ने जीत हासिल की है। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता भूपेश बघेल को भी हार झेलनी पड़ी। भारतीय जनता पार्टी ने ओडिशा में भी शानदार प्रदर्शन किया है। विधानसभा चुनाव में स्पष्ट बहुमत तो मिला ही और लोकसभा चुनावों में भी BJP ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। ओडिशा की 21 लोकसभा सीटों में से BJP ने 19 सीटों पर जोरदार जीत दर्ज की है और ओडिशा में कांग्रेस और बीजेडी को महज एक-एक सीट पर जीत मिली है। इन राज्यों के अलावा भी BJP ने कई राज्यों में शानदार प्रदर्शन किया है। फिलहाल BJP की अगुवाई में यहां पर NDA ने शानदार प्रदर्शन करते हुए बहुमत से ज्यादा संख्या में सीटों को हासिल किया, लेकिन फिर भी पाकिस्तानियों को लग रहा है कि विपक्ष जीता है। अब चलिए आपको बताते हैं कि इससे पहले Fawad Chaudhary ने क्या कहा था। दरअसल अभी हाल ही में फवाद ने कहा कि पाकिस्तान में हर कोई ये चाहता है कि नरेंद्र मोदी हार जाएं। भारत पाकिस्तान के रिश्ते तभी सुधरेंगे जब दोनों देशों में अतिवाद कम होगा। पाकिस्तान के आम लोगों में भारत के लिए नफरत नहीं है, लेकिन भारत में आरएसएस और BJP लगातार पाकिस्तान के लिए लोगों के दिलों में नफरत भर रहा है। ये किसी भी तरह से दोनों देशों के आम लोगों के लिए अच्छा नहीं है। फवाद ने आगे कहा है कि नरेंद्र मोदी की सोच कट्टरपंथी है, उनकी शिकस्त होना बहुत जरूरी है। जो भी उनको हराएगा, चाहे वो राहुल गांधी हो, केजरीवाल हो या ममता बनर्जी हो, उसके साथ हमारी शुभकामनाएं हैं। Fawad Chaudhary ने आगे कहा कि आरएसएस और BJP जो नफरत मुसलमानों के लिए फैला रहे हैं, ऐसे में हमारा फर्ज है कि इनको रोकने वाले लोगों की जीत की दुआ करें। ये लोग कहते हैं कि पाकिस्तानी लोग भाजपा के खिलाफ प्रचार कर रहे हैं या अपने लोगों को नासमझ सोच रहे हैं। भारतीय मतदाता क्या नहीं जानता है कि उनको फायदा कट्टरपंथ नहीं बल्कि मिलजुल कर रहने में है। भारत का वोटर अपना फायदा और नुकसान जानता है। Fawad Chaudhary ने आगे कहा कि वो राहुल गांधी या अरविंद केजरीवाल को नहीं जानते हैं, वो इसलिए इन लोगों का समर्थन कर रहे हैं क्योंकि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जिस बहुसंख्यकवाद पर भारत बढ़ रहा है वो पड़ोसी तौर पर पाकिस्तान के लिए भी ठीक नहीं होगा। ऐसे में मेरी समझ है कि जो भी भारत में कट्टरपंथ से लड़े उसे हमारा समर्थन होना चाहिए। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने शनिवार को 25 मई की सुबह अपने परिवार के साथ दिल्ली में वोट डाला था और उसकी तस्वीर उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट की थी, जिसे दोबारा पोस्ट करते हुए पाकिस्तान के पूर्व मंत्री Fawad Chaudhary ने लिखा था, मैं कामना करता हूं कि शांति और सद्भाव से नफरत और उग्रवाद की ताकतों की हार होगी। केजरीवाल ने Fawad Chaudhary को जवाब देते हुए कहा था, चौधरी साहब, मैं और मेरे देश के लोग अपने मसलों को संभालने में पूरी तरह सक्षम हैं।
आपकी ट्वीट की जरूरत नहीं है, इस वक्त पाकिस्तान के हालात बहुत खराब हैं, आप अपने देश को संभालें। यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो पाकिस्तानियों को अपने देश में क्या हो रहा है इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन भारत में कौन सत्ता में वापस आने वाला है इसकी ज्यादा चिंता है। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।